bhagalpur में मुहर्रम की 10वीं पर कोतवाली इलाके से निकाला गया ताजिया आकर्षण का केंद्र बना रहा। बुधवार की दोपहर कोतवाली इमामबाड़ा से पैकर ताजिया लेकर शाहजंगी के लिए रवाना हुए। वहीं काजवली चक मार्ग और ततारपुर चौक पर पैकरों का हुजूम देखा गया। इस दौरान या अली या हुसैन की सदा गूंजती रही। वहीं जुलूस में हजारों की संख्या में पैकर और आम लोग शामिल हुए। ताजिया जुलूस ततारपुर चौक, मुस्लिम हाई स्कूल होते हुए रेलवे संपार करते हुए शाहजंगी करबला मैदान पहुंचा। इस दौरान शहर के तमाम जगहों पर पुलिस बल की मौजूदगी रही ताकि विधि व्यवस्था सुचारू रूप से कायम रहे। जबकि जिला और पुलिस प्रशासन की ओर से जुलूस की निगरानी ड्रोन एवं शहर में लगे सीसीटीवी से भी की गई। सिटी डीएसपी अजय कुमार चौधरी ने बताया कि ताजिया जुलूस शांतिपूर्ण तरीके से निकाला गया। उन्होंने कहा कि सभी मजहब के लोग आपसी एकता और भाईचारे के साथ ताजिया के साथ गए। वहीं सेंट्रल मुहर्रम कमेटी के संयोजक प्रोफेसर फारूक अली ने बताया कि रात करीब 9 बजे से विभिन्न मोहल्लों से अखाड़ा निकाला जाएगा और देर रात तक शाहजंगी में पहलाम संपन्न होगा।
देखिए, ये मुहर्रम का महीना का आज 10वीं तारीख है और इस्लामी कैलेंडर मुहर्रम के महीने से शुरू होता है, जो 7 जुलाई के शाम में चांद निकलने से शुरू हुआ और आज 17 को 10वां दिन है और 10वां दिन ही हुसैन की शहादत हुई थी करबला के मैदान में। उनके याद में जो है उनका ये जुलूस निकाला जाता है और इसका अभी पहलाम शाम में हो जाएगा। तो ये पैकर की जो व्यवस्था है ये सिर्फ bhagalpur शहर में है और यहीं के लोग पैकर बनते हैं और उसको पहलाम के लिए जाते हैं। जो दो जगह पे तजिया मुख्य रूप से बनता है, एक मियाँ साहब का मैदान मौलाना चौक और दूसरा कोतवाली चौक में। वो उधर से जाएगा हबीबपुर वाले रोड से जरलाई रोड से, और ये इधर से जाएगा और दोनों वहाँ मिलकर पहलाम करेगा। जो तजिया आपके सामने सभी गुजरने वाला है। बाकी शेष अखाड़े देर शाम से सुबह तक आएंगे और वो पहलाम के लिए जाएंगे। और कल सियाबंद का आलम जुलूस यहाँ से निकलेगा 11 बजे।
bhagalpur हबीबपुर थाना क्षेत्र के सदघरा निवासी जितेंद्र कुमार जीतू का पुत्र सुमित कुमार अपने परिजनों के संग गंगा स्नान करने बूढ़ानाथ घाट गया था। जानकारी के अनुसार गंगा स्नान के दौरान पैर फिसलने के कारण सुमित गंगा की तेज धारा में विलीन हो गया। वहीं स्थानीय लोगों और गोताखोरों की मदद से शंकरपुर दियारा से लेकर गंगा घाट तक काफी खोजबीन की गई, लेकिन युवक का डूबा हुआ शरीर बरामद नहीं किया जा सका। बुधवार की दोपहर गंगा नदी से सुमित का शव बरामद हुआ। बताते चले कि युवक पढ़ाई के साथ मजदूरी कर अपना जीविकोपार्जन करता था। परिजनों ने बताया कि उसकी अब तक शादी भी नहीं हुई थी। वहीं युवक का शव मिलते ही परिजनों में कोहराम मच गया। परिजन और स्थानीय लोग इस घटना से शोक में डूब गए।
8:30 बजे गंगा स्नान के दौरान अचानक किसी तरफ जो है ना वो डूब गया।
कहाँ पर?
यही आगे में जो है क्या शंकर दियारा जो है, शंकरपुर दियारा, उसी नदी में, गंगा नदी में।
शंकरपुर में, गंगा नदी में। सब कोई गए थे नहाने?
हाँ, गांव से जो है ना, गांव में 12 मास का पूजा होता है प्रत्येक साल, उसी में जो है ना गंगा स्नान के लिए आया हुआ था। उसी क्रम में नहाने के क्रम में ऐसा हुआ।
डूब गया। क्या नाम था लड़का का?
सुमित कुमार।
सुमित कहाँ का रहने वाला?
घर सतघरा हुआ, हबीपुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत।
और पिताजी क्या नाम है उनका?
जितेंद्र कुमार जीतू।
आपका?
मेरा नाम दिनेश कुमार सुमन हुआ।
हाँ?
दिनेश कुमार सुमन मेरा नाम हुआ।
अच्छा, कौन हुआ आपका?
मेरा भतीजा हुआ।
ठीक।
तो बाल वाल झड़ रहे हैं, गंजेपन के शिकार से बचना चाहते हो तो आ जाओ फिर इंस्टेंट हेयर सॉल्यूशन। ये सीधा तिलका मांझी चौक से आपको खानपट्टी वाले गली में मिल जाएगा। जब तुम सीधा अंदर आओगे तो फिर आ जाओगे इंस्टेंट हेयर सॉल्यूशन और देख लो अंदर का इंटीरियर लाजवाब है। और यहाँ के रिजल्ट देख के तो मतलब मज़ा ही आ जाएगा, ये देखो, है ना। तो आ जाओ फिर, अगर आप ये video देख रहे हो और आप इस video के थ्रू वहाँ जाते हो तो आपको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा। एंड गो फॉर it, मज़ा आ जाएगा।
हमारा पता है Khanpatti road, Tilka Manjhi Chowk, Bhagalpur. Mobile number 6200643686।
VIP प्रमुख मुकेश सहनी के पिता की हत्या ने बिहार की कानून व्यवस्था पर सवाल खड़ा कर दिया है। इस हत्याकांड ने राज्य में सियासत को तेज कर दिया और विपक्ष ने सत्ता पक्ष पर जोरदार हमला बोला है। bhagalpur से कांग्रेस विधायक अजीत शर्मा ने इस मामले में बड़ा बयान दिया है। उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जमकर निशाना साधा है। अजीत शर्मा ने कहा कि लॉ एंड ऑर्डर ध्वस्त है। जब मुकेश सहनी एनडीए के साथ थे तो सब ठीक था। महागठबंधन में शामिल होने के बाद उनके पिता की हत्या हो गई। आज उनके पिता की हुई, कल किसी और मंत्री नेता की हो सकती है। अजीत शर्मा ने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अधिकारियों का पैर पकड़ते हैं, हाथ जोड़ने और पैर पकड़ने से कुछ नहीं होगा, कार्रवाई करने की जरूरत है। वहीं बिहार में पदाधिकारी अपराधियों और शराब माफियाओं को संरक्षण दे रहे हैं, यह पूरे बिहार को शर्मसार करने वाली बात है। उन्होंने मामले में कड़ाई से जांच करने की बात कही।
साथ हुई दुख की घड़ी है, लेकिन जहां तक आप बात कर रहे हैं कि राज की बात, लॉ एंड ऑर्डर पूरा ध्वस्त है, इसमें कोई शक नहीं है। और आप देखिए, हत्याएं तो हो रही थी और अब नेता के पिताजी की हत्या, मंत्री रहे हैं मुकेश सहनी जी, एक अच्छे नेता है बिहार में, जब तक एनडीए के साथ थे उनके परिवार पर कोई घटना नहीं घटी, और अब जब इंडिया गठबंधन में आए हैं, अब उनके घर पर वो बॉम्बे गए हुए हैं और उनके घर पर घुस की हत्या होती है उनके पिताजी का। ये पूरे बिहार सरकार के लिए शर्मसार करने की बात है। और आदरणीय माननीय मुख्यमंत्री से मैं आग्रह करूंगा, आपका मैंने देखा था कि आप हाथ जोड़ के कह रहे थे पदाधिकारियों को कि मैं हाथ जोड़ता हूं, आपके विकास करिए। क्या आप विकास नहीं कर रहे? क्या आपका पैर छू और आप बढ़ के पैर छूने के लिए जा रहे थे? आप पदाधिकारी पर एक मुख्यमंत्री पैर छू के बात कर रहे हैं, काम करने के लिए उस पर कार्रवाई कर रहे हैं। आप कार्रवाई नहीं करते पदाधिकारी पर, इसलिए मन बढ़ा हुआ है। और जो हत्याएं हो रही है, अब नेता मंत्री के घर में पिता की हत्या होना, ये आपको आईना दिखाता है कि साहब आपके अंडर में जो पदाधिकारी आपके कंट्रोल में नहीं, आपकी बात नहीं सुन रहा। और आप खुद बयान में बोले हैं कि पदाधिकारी का मैं हाथ जोड़ता हूं, पैर छू क्या काम के लिए। आप उन पर कार्रवाई करिए। अगर आप कार्रवाई नहीं करेंगे तो ये पदाधिकारी अपराधी लोग जो है वो कंट्रोल में नहीं आएगा। आपको कार्रवाई करने के पदाधिकारी पर हाथ जोड़ने से और पैर पड़ने से काम नहीं चलेगा। आप कार्रवाई करिए, देखिए कैसे सुधरता है बिहार। और अगर बिहार नहीं सुधार सकते हैं तो आप मुख्यमंत्री किस बात के हैं? मुख्यमंत्री आपको 18 साल जनता ने बना के रखा है और आपका देखिए क्या हाल है बिहार का। अपराधी का मन बढ़ा हुआ है। शराबबंदी आपने लागू किया, शराब चारों तरफ घरे घर बिक रहा है और अपराधी पूरा शराब माफिया अपराधी पूरे प्रशासन से मिला। और आपको बता, माननीय मुख्यमंत्री जी आपको बताना चाहते हैं कि सारे पदाधिकारी आपकी बात क्या, किसी जनता की बात भी नहीं सुनते। सिर्फ ये अपराधियों को संरक्षण, आपके शराब माफियाओं को संरक्षण। राजस्व भूमि में जो घोटाला हो रहा है, आप देखिए क्या हो रहा है, लोग परेशान है, किसान और ये जनता, वहां घोटाला। आप मुख्यमंत्री है, जनता ने चुना है, आप पदाधिकारी पर जब तक कार्रवाई नहीं करिएगा तब तक पदाधिकारी सुनेंगे नहीं। हाथ जोड़ने से और पैर पड़ने से काम नहीं चलेगा, नहीं तो अपराध नहीं रुकेगा।
bhagalpur Sultanganj स्थित दिलगौरी गांव के निवासी मोहम्मद अमानुल्लाह अंसारी के पुत्र मोहम्मद सनाउल्लाह अंसारी ने यूपीएससी पास कर असिस्टेंट प्रोविडेंट फंड कमिश्नर बनने का गौरव हासिल किया है। इस सफलता ने सुल्तानगंज शहर का नाम रोशन किया है, इससे पूरे गांव में जश्न का माहौल है। इस मौके पर जदयू के वरिष्ठ नेता नुमान अंसारी ने सनाउल्लाह अंसारी को मुबारकबाद और बधाई देते हुए कहा कि यह पहली बार है जब दिलगौरी गांव के किसी युवक ने यूपीएससी पास कर असिस्टेंट प्रोविडेंट फंड कमिश्नर बनने की उपलब्धि हासिल की है। वहीं स्थानीय विधायक प्रोफेसर ललित नारायण मंडल ने भी उनके आवास पर पहुंचकर सनाउल्लाह अंसारी को बधाई दी। गांववासियों ने इस मौके पर ढोल नगाड़े के साथ मिठाई बांटकर जश्न मनाया। वहीं मोहम्मद सनाउल्लाह अंसारी ने अपनी सफलता का श्रेय अपने माता पिता, और भाई बहन को दिया है। उन्होंने बताया कि नई दिल्ली के मुखर्जी नगर में रहकर उन्होंने यूपीएससी की तैयारी की और आगे उनका सपना आईएएस बनने का है। वहीं गांव के लोग सनाउल्लाह की उपलब्धि पर बेहद गर्व महसूस कर रहे हैं। ग्रामीणों ने बताया कि सनाउल्लाह गांव के युवाओं के लिए एक प्रेरणा स्रोत बनकर उभरे हैं।
इसका श्रेय आप किसे देंगे?
सर, ऑब्वियसली सफलता प्राप्त करने के लिए बहुत अच्छा फील हो रहा है, रिलैक्स भी फील कर रहा हूँ। और जैसा पहले भी कहा कि ये सफलता का श्रेय मैं अपने माता पिता और अपने भाई बहन को, जो हमेशा इमोशनली, फाइनेंशियली और हर तरह के सपोर्ट के लिए हर कदम पर वो खड़े रहे।
तो जिस तरह से आपने सफलता पाई है, तो आजकल के युवकों को क्या कहना चाहेंगे?
अब जैसे युवकों को है कि किसी भी रास्ते के शुरुआतों से कम ना घबराए, वो मेहनत करते रहे, कुछ शुरुआतों की जो रुकावट है उसको लड़े, आगे रास्ता स्मूथ हो जाता है अपने आप।
किस रैंक पे आए पूरे बिहार में सर?
भाई बिहार से तो मुझे आइडिया नहीं है, मेरी जो रैंक मैंने रिजल्ट में देखा है वो 84 रैंक है।
जी। आगे का क्या लक्ष्य है?
आगे का लक्ष्य है कि अभी मैं पढ़ाई कंटिन्यू रखूँगा और मैं कोशिश करूँगा कि आईएएस सिक्योर करूँ।